हेलो युवर्स वेलकम तो यूटुब चैनल दा फिजिक्स वेव और माई नेम इस हेमंद कुमार आज हम बात करेंगे कि लाश 12 यूनिट नमबर टू का लेक्ट्र नमबर फॉर जो हमारे पास यूनिट नमबर टू है करेंट इलेक्टिसिटी उसका लेक्ट्र नमबर फॉर लाश्ट हमारे पास लेक्शन नमबर फॉर थी था उसमें हमने डिसकस किया था था resistance के बारे में रशिस्टेंस किया होता है किन फैक्टर पर डिपेंड करता है वहांसे हम्ने एक नई यूनिट निकाली थी बारे मिएंवा पे स्टेडि किया था तो हमारा नेक्स्ट टोपि यह बात पता है कि लास्ट हमने जब ओम स्लो को पड़ा था तो ओम स्लो में हमने यह पड़ा था M N स्क्वेड टो अपॉन एं सोरी L अपॉन ए आप तो गोग सब्सक्राइब कहा से आया वी स्कूल टुआ यार उत्ते नहीं हमने twitter अब आपको दूसरा उं स्लो कर आये था याद आया नहीं आयाए सो आप अपने जो लाश्ट वीडियो है मारी पर देख सकते हो तो यहाँ पर में सारा काम किसका ट्यव्य अमारे पास यहाँ फिर न को देखने से पहले जो आपके प्रिवियस डियक्स जरूरी है ठीक है तो आपके पास जो टो था वो relaxation time है जो resistance है वो इसके equal आये था यहाँ पर mass है एन नंबर density of electrons है ए इलेक्ट्रोन टो relaxation time L is the length of connector is the area of connector इन में से जो mass आपके पास constant रहेगा जो number of electrons है पर unit volume वह भी आपके साथ fix रहेंगे जो यह है वो भी चार्ज उनका fix रहेगा लेंथ भी हम connector की मानते की fix रहेगी एरिया भी fix रहेगा लेकिन सारा खेल किसके आपके पास relaxation time का यहां से हमें क्या बता चलते हैं कि जो आर है वह इनवर्शली पर पोर्पोर्शनल कि यानि कि जो रसिस्टेंस है वह रिलेक्सेंट टाइम के इनवर्शली परपोर्शनल है अब याद करो रिएक्सेंट टाइम होता क्या था यह था time between two successive collisions यानि कि आपके पास electron यहां पे टकरा है यहां पे टकरा है तो यहां पर यहां पे टकराने की क्या यहां कि यहां देखी अब यहां आपे हुआ क्या सारा खेल क्या है कि जैसे ही मैंने टेंप्रेचर को को क्या किया एप जैसे ही मैंने टैंपरेचर को क्या किया इंपरीज इंपरेचर मान लो हमारे पास पर कंडेक्टर बढ़ाया चैंपरेचर बढ़ाने पर क्या होगा कि जो एटम से जो आइन से जो मोलिक्यूल से वो क्या करेंगे वो वाइब्रेट करना स्टार्ट कर देंगे यह क्या करना स्टार्ट कर देंगे अपनी मीन पोजिशन पे वाइब्रेट अब सोचो अगर यह वाइब्रेट करेंगे तो क्या जो इलेक्ट्रोन है वो आसानी से यहाँ पर आएगा नहीं आएगा वो क्या करेगा वो पहले यहाँ पर टक्राएगा फिर यहाँ पर टक्राएगा और कोलिजन करने की कोलिजन कर जो टाइम है वो क्या हो जाएगा कम हो ज घट गया relaxation time क्या हो गया घट गया अरे भई आप मान लो किसी मेले में हो और आपको बहुत को भाग के यहां से या प्यान है तो भाग क्या रहे वराम से टक्रें भी खा रहे हो रिक्सेंट टाइम स्पोस करो बढ़ रहे हैं आप आप कुलिजन कर रहे हो लेकिन अगर मैंने ब पर संसे सिमिलरली जो इलेक्ट्रों से वो टकराएगा बार-बार किसे एक्टम से या आयन से जो क्या करें वाइबरेट करें और तकराएगा जल जल्दी तो relaxation time क्या हो जाएगा कम टेमपरेश्चर भढ़ने पे रिलेक्सेंट टाइम क्या हो गया कि कम हो गया बास समझ में मतलब कि temperature बढ़ाने पे metals का या conductors का resistance बढ़ता है और क्यों बढ़ता है या रीजन मैंने आपको या पर बताया बासमझ में आया यानि कि temperature बढ़ाऊंगा तो इसको आने में क्या होगी या पर प्रोब्लम में इस बार को यहां तक पहुँचने में Orange is तो इस बात कने याद रखने कि ऊंष्ण आए है किसी टेंपरेचर क्या क्या होगा डिलेक्सेशन टाइम जो है वो डिक्रीज हो जाएगा डिक्रीज हो गया मतलब की रसिष्टेंज की इंक्रीज हो गया इस एक सिद्धी से लाइन को आपको याद रखेंगे बस टेम्परिचर बढ़ा गटा और असिस्टेंज बढ़ा देट सो बास समझ में आया चलिए अब आगे चलते हैं अब हमें पता है कि वी नो मानलो आपके पास एक कंडेक्टर है यह इसका जो एक रोसेक्शन एरिया एल के मानलो इसकी लेंथ है अब समंगे आम यह तो पता चल गया कि टेमप्रेचर बढ़ाने पर रसिस्टेंस बढ़ेगा बड़ानी प्यतना रसिस्टेंस बढ़ेगा यह सब चीज हम अब बताएंगे और यह LIKE आपका एफ्यक्ट ओफ तैंप्रेचर रसिस्टेंस विद टेमप्रेचर माना कि T1 एप इस और असिस्टिविटी कितनी हो गई रोटू क्यों आपको बताए थी डिपेंड ओन टेंपरेच्चर ठीक है बही चलो अब आगे देखना अब माना कि जो मैंने टेंपरेच्चर चेंज किया जो रसिस्टेंस आया कि जो आर्टू माइनस आरवन डिरेक्ली प्रपोर्शनल है कि कि आरगे टी टू माइनस टीवन में समझना इस बात को कि यह टैंपरेच्चर जो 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 वही है क्या रासिस्टेंस का जो चेंज होगा वा नहीं प्रपोर्शन्वल टेंपरेच्चर पे आप जितना टेंपरेच्चर त्रक्यों ध्युद्ना प्रक्के ए傷तमा R2 minus R1 directly proportional to R1 जो changing resistance है वो directly proportional किसके है initial resistance के यानि जो आपका starting का उसका resistance रहेगा कैसे देखो मानलो यह आपके पास conductor है इसकी length है ले आरवन पे इसका temperature है है मालो टीवन पे इसका जो resistance है वो हेंडड़ोम है टीटू पे इसका जो resistance हो गया वह 110 हो गया बास समझ में आई तीवन पे हेंड़ोम टीटू पे 110 अब अगर मैं लेंद को डबल कर दिया कि टू एल लेंद कर दी तो मैं पता है कि लेंद डबल हो गईतो रसिस्टेंस भी क्या हो गया डबल कितना हो गया Jamie कर दो हैंड़ोम आ कि अब मैंने टैंप टीवन पे हिसका रशिस्टेंस कितेंचितना था और बते से टीटु किमें उबागा यह चैन बादे से इसमें कितना बढ़ेगा ट्वंट ट्यांद दीवैंगि यहांपे 200 था 222 हो गया 100 था तो 120 हो गया यहांपे 10 बढ़ा है तो जहल जो चेंज इन सिस्टेंश इसक्रों को किसी किस पे डिपैंड कर रहे किस पर प्रपोर्शनल और आप के पास इनिशिल आसिस्टेंश को एकुएट आई कूल रखा हमें पता है कि हमारे पास स्यसाथ टीटू माइनस टीवन समझ में आया चलो भई आ गया या तक उसके बाद हमें पता है जो पर पोर्पोर्शनल्टी को है हम बरदास नहीं करते हम नहीं यूज करते तो उसकी जगां कॉंस्टेंट लिखे आपते हैं और यहां पर कॉंस्टेंट आपके पास आया आर्टू माइ स्टीवन चलो इसको मैं अलग पैन से यूज करते हैं इसको रेड़ पैन से लिख लिए यह यहां पर प्रपोर्शनल्टी नहीं है यह यहां पर टेम्परेचर को एफिसेंट है एस चलो एक मिनिट वेट इसको इस तरह करते हैं यह देखो बास समझे में आई एल्फा एक्वल टू रखे यह डैकली प्रपोर्शन नहीं है यह एल्फा है यह कॉंस्टेंट है और यह कॉंस्टेंट का नाम क्या है इसको बोलते हमें क्या बोलते हैं इसको हमें टेम्परेचर कोफिशेंट इसको क्या बोलते हैं टेम्परेचर कोफि सेंट और इस फॉर्म लें कमने याद दखने और यहां से अलफा की वेल्यू क्या आगे आपके पास टैपनेशर कोफिशेंट की आर्टू माइनस आरवन अपोन में आरवन टीटू माइनस टीवन बासमझ में आया यह आपके पास हो गया टेमप्रेश्चर कोफिशेंट कि तूदा ओरिजनल असिस्टेंस यह इनिशन असिस्टेंस एंड राइज इन टैंप्रेश्चर की टैंप्रेश्चर आपका कितना राइज हुआ यह इसकी डैफिनिशन आप बोल सकते हैं अच्छा कोई आपसे पूछ ले की वोट इस दा ऐसा यूनिट इसकी आपसे है तूपर ओम बचेगा निच्चे क्या बचेगो A Baло माइगा इसका क्यलीं तो मस Chili गटगया इसकें उट चाया आपके पास क्यलीन इनवर्स और डिगरी चैल्सियस इंवर्स है या तो यह आपके पास क्या होगा टेंपरिशर कोफिशिंट कर तक आया समझ में चलो इसके आगे अगर हमारे पास रसिस्टेंस आ गया तो क्या है हमें पता है कि रसिस्टेंस क्या होता है रो एल बाइए अगर मैं आर्टू की जगह क्या पूट कर दूं रो टू एल टू बाइए एल बाइए क्योंकि रसिस्टेंस टेंपरिचर बढ़ाऊंगा तो लेंथ पर ज्यादा फरक नहीं तो हम इसको इग्नोर करेंगे ठीक है तो हमने हमें हमें पता है कि रसिस्टेंस R2 क्या हो गया रो 2 L by A R1 क्या हो गया Rho 1 L by A यह यहनि L by A क्या रहेगा constant रहेगा और जभी कट जाएंगे तो हमारे पास क्या आएगा यहां पर हमारे पास आएगा कि रो 2-0 is equal to alpha रोवन टी-2-1 और आपके पास आलफा क्या आगा है आपे सेम यह आया क्या आया रोटू- रोवन रोवन टी-2-1 और एलफा-इस-क्वल-2-2-1 अपोन में रोवन इसको टी-2-1 को मैंने बोल दिया डिटी चेंज इन टेम्परेचर बात समझ में आई ठीक है और इसको जब हम सोल करेंगे तो r2-r1 is equal to alpha r1 the r2 आपका कितना है इसको solve करने पे r2 is equal to r1 उद्र चला गया क्या गया r1 plus plus में alpha r1 t2 minus t1 देखो इस वाली क्वेशन इसको और यह r1 का मनाया बचा आपके पास और 2 is equal to r1 1 plus alpha t2 minus t1 जो आपके न जो आपके न बुक के अंदर सिद्धा यह दिया हुए कैसे आया यह आपको हमने बताया बासमने में यह यह फॉर्मला बुक के अंदर डायरेक्ट कि वी नो दिस क्यासे इस बिकोज ओफ दिस यह आपके पास इसका पुरूफ है तो यह आपके पास होगे फैक्ट ऑफ टेंपरेचर इसके बाद हमारे पास तीन ग्राफ है चलो आप ग्राफ को स्टेडी कि मैं टू अबर त्री या पर हमने लिखा और और रो और या फिर रो और अजिस्टेंस या फिर तो इदर आपके पास से टेंपरेच्चर है बासमने मैं सबसे पहले अगर हम बात करें किसकी मैटल्स की मैटल्स या फिर कंड्यक्टर नमबर 2 में बात करेंगे अ इंसुलेटर या फिर हम बात करें सेमी कंड्यक्टर अ और थर्ली अमिआपटल्लाइट्स भी बोल देते हैं कि बासमने और थब्ट थर्ड़ पर हम बात करेंगे आपके पास ते आलोई जो है बात समन्झ में आ चलिए यह इन में से आपको और है ठीक कंफ्यूज नहीं हो ना इन दुनों में से और कुछ भी हो सकते इदर कि अगर हम सबसे पहले बात करें मैटल्स कंडेक्टर की तो जैसे ही मैं टेंप्रेचर बढ़ाऊंगा तो आपके पास इस तरह देखने का मिलेगा आपको ग्राफ देखना यहांसे मैंने जीरो से स्टार्ट नहीं किया क्योंकि रसिस्टेंस कभी भी जीरो नहीं होता रसिस्टेंस जीरो नहीं होता किसी भी कंडेक्टर का तो यहां पर हमने क्या बात किया रसिस्टेंस हमने नोन जीरो से स्टार्ट किया और जैसे मैंने बढ़ाने पर आपका रसिस्टेंस या फिर आपके रसिस्टिविटी इंक्रीज हो गई एक दम से बासमझी में आया नमबर दो अगर मैं बात करूं इंसुलेटर की या समय कंडेक्टर की तो हमें पता है इंसुलेटर क्या जिन में करेंट फ्लो नहीं करता या फिर जिनका रस स्रीजिंग टैلفरस जो डोल आपके पास जो उनके और फिर वहलेड्डीगे को जंगे आप जैसे लइंट भरणपरे को अंगे फिर फिर एलेक्टरों होंगे पर किया जाएगे थर्मा लाग्रजी और वहो करने लग जाएंगे दोस्टर उसप्र इसकीος बढ़ाने पर कोवालेंट ब्रेक हो जाते हैं निकल जाते हैं वो करने लग जाते लिए टेमपेश्ट इनलेड़ते हैं यह क्या करते हैं थोड़न के पास इस तरह से मैंने गराब बनाया यानि क्या मतलब हुआ कि temperature बढ़ाने पर इनका भी resistance घट जाएगी जो आपकी स्लोप आएगी वह स्लोप कम है हम इसको इस तरह से मान सकते हैं स्लोप कम लिए यह ने बोला कि एकदम से स्लोप बढ़ गई नहीं इसकी स्लोप कम होती है स्लोप कम होने का यह मतलब है कि temperature बढ़ाने पर इनका रसिस्टेंस बढ़ेगा लेकिन कम रेट से बढ़ेगा यह नहीं कि suddenly temperature बढ़ जाएगा जैसा मेटल से में होता है तो यह आपके पास तीन ग्राफ हो गए कि इनको अप उतार लेजिए यह आपके पास लाश्ट हमारे पास जो इसका टोपिक है वह लिमिटेशन सोफ फोर्म स्लोई बर स्कूर्स करते हैं फिर हम इसको क्लोज करतें टोपिक को चलिए इसकी स्टार्ट हम करेंगे कि हमें पता है कि वी इस इकोल टू क्यों होता है आया ओम स्लोग बोलते हैं और यहाँ पर वी अपोन आई इस इक्वल टू आ यह बात है तो भाई देखिए सबसे पहले हम बैसिक बात करें तो हमारे पास जो आ है यह क्या होता है ऑमारे पास दो कंडेशन मैंनेगी आपर रहेख आए गान नों कोंस्डेंट kapita केजु़ richer था एक किसके यह अते है कि UNIs के लिए कि यह इनको बोलते कि ओमिक ही ज्ञार डिवाइसिजा कि ऑं कोशन ना सिते हो नोन हो डिवाइस होते क्या है तो जो डिवाइस ज दिवाइस जो डिवाइस चेश ऑम् मचा उस्ट आफ लोग करते ऐने करते होगहते नो ङौ-मीक डिवाइसीजद डिवाइसीज वीच दूंट ओब Опार लौन आजाननों अगले डिवाईस्त अगरिइगवल की बात करें तो संधमपलस थे स्मे कंडेक्टर अधु यह सारे मैंने बता है ना सेमिकनेक्टर रहेगी लास्ट उसमें पढ़ा जाएगा और ओमिक कंडेक्टर से जो आपके पास जितने भी मैटल से तो यह हमारे पास V upon I is equal to R यह constant होगा ओमिक कंडेक्टर में और नौन कॉंस्टेंट होगा यह नौन ओमिक नौन कॉंस्टेंट यह नौन कॉंस्टेंट यह वैरिबल किसमें होगा आपके पास नौन ओमिक डिवाइस बात समझ में आया चलिए अगर मैं इसके बात करें इसकी लिमिटेशन की नम इस नोट लीनियर वो लीनियर नहीं आता अर्थ-अर्थ हमने वी आई ग्राफ पढ़ा था तो आपने वी आई ग्राफ इस तरह से पढ़ते हम स्ट्रेट लाइन अना लेकिन अगर हम यहां पर बात करें तो हमने क्या देखा कि जो आपके पास वी आई ग्राफ है वह स्ट्रेट नहीं आया वह आना कैसा था उस्ट्रेट इस तरह आता संथिक अ लेकिन आएसे नहीं आया वह कैसे आया हूं इस तरह से यह यह स्ट्रेट नहीं है Haiagen यह वो ऊस इस तरह इस तरह इसे हमें हमें देखने को मिलाई यह आपके पास और स्क्रेट नहीं आ इस तरह से लेकिन स्ट्रेट नहीं आया इसका क्या मतलब हुआ कि जब आपने को बढ़ाया तो करंट सेम बढ़ना था हरेट से लेकिन वह नहीं मतलब जैसे हमने potential को बहुत ज़्यादा increase कर दिया तो वहाँ पे कुछ parameters आ गए for example हमें पता है क्या वहाँ पे हमें पता है जू लिटिंग effect जू लिटिंग effect क्या रहता है कि जब potential difference बढ़ेगा तो current बढ़ेगा और current बढ़ने के वज़े से वहाँ पे क्या होगा electrical energy का loss होगा तो इसका हम यहाँ पे current बता सकते है कि due to जू लिटिंग effect हो गया आउ लांच breakdown हो गया जदा potential बढ़ाने से current नहीं बढ़ रहा जिस rate से इसको बढ़ना था और potential बढ़ा रहे लेकिन current क्या हो रहे लाश्ट में आके कम बढ़ रहे कम rate से बढ़ा बास समझ में आया तो इसका हो गया पहला नोट लीनियर अगर नमबर दो की बात करेंगे कि जो आपके पास graph है वी आई कि जो current है depends on value of V depends on value of V वी की value पर depend कर रहे है और आपको graph कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा वी आई इस तरह से आपको यह देखने को मिलेगा आप कहोगे यह क्या हो गया जब मैंने voltage को increase किया positive potential बढ़ाया तो current पहले नहीं बढ़ रहा था फिर एकदम से बढ़ गया और जब नहीं बढ़ाया तो current नहीं बढ़ा और एकदम से क्या हो गया increase हुआ suddenly इसको बोलते है breakdown यह भी आप सेमिकनेक्ट में पढ़ोगे और एक्चुलिम देखा जाए तो यह जो आपके पास है यह डायोड का आपके पास ग्राफ है फोर्वड बाइस और रिवर्स बाइस यह भी आप पर पढ़ोगे तो सिद्धी सी बात है कि वी आई डिपैंड नहीं कर रहे हैं एक डूस सोरी डिपैंड कर रहें लेकिन इस तरह एक पास से स्टेट लाइन नहीं बने लीं नहीं मदी न यहां पर स्टेट लाइन तो यहां पर भी क्या हो गया fazer mobile फश्व aha और नमबर फ्री हमारे पास इस तरह का आपको ग्राफ देखने को मिलेगा V और I यानि कि एक value current पे किसी current की value पे हमें 2V की value मिल जाएगी यहाँ पे मान लो V 2 यहाँ पे V बन ऐसा नहीं होना चीये था यहाँ पे अगर हम home slow की बात करें तो 1V की value पे या 1I की value पे हमें 1V मिलती है लेकिन यहां पर हमें इस आई पर आई नॉट पर आमें वी एन मिला और इसी वाल्यू पर क्या मिला में विट्व मिला ठीक है तो है मैरे पास क्या हो गया कुछ इस तरह से लिमिटेशन हो गई और क्या है यह यह गालिलियम आर्सनाइड का आपके पास वी और आई का प्रेक्टिस्टिक्स है जी ए एस बासमझ में आया लेडी लाइट एमिटिंग डायोड का तो भाई यह हमारे पास हो गया अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज लाइक शेयर अच्छाइब माई यूटूबर्स चैनल थेंक यू